वैवाहिक सीजन के चलते घरेलू खाद्य तेल बाजार में खरीदारी आना शुरू हो गई है, जो आगे और बढ़ने की संभावना है, जबकि मौसम खराब होने के कारण सोयाबीन की आवक मंडियों में लगातार घट रही है। इसके चलते प्लांटों को पर्याप्त मात्रा में सोयाबीन नहीं मिलने से वे अपनी पूरी क्षमता से नहीं चल पा रहे हैं, जिससे सोया तेल की लागत ऊंची बैठने के कारण प्लांटों द्वारा सोया तेल के दाम बढ़ाना शुरू कर दिए हैं। शुक्रवार को इंदौर में सोयाबीन तेल पंद्रह रुपये बढ़कर 880 से आठ सौ पचासी पाम तेल इंदौर आठ सौ सतहत्तर रुपये प्रति 10 किलो पर पहुंच गया। देश भर में सोयाबीन की कुल आवक दो लाख पच्चीस हजार बोरी की दर्ज की गई, जिसमें से मध्य प्रदेश में मात्र पचासी हजार बोरी की रही। केएलसी 24 अंक प्लस और प्रोजेक्शन 26 अंक पर कारोबार करता देखा गया। दूसरी ओर यूएसडीए की ब्राजील शाखा ने 2023 से 24 में सोयाबीन की फसल का अनुमान घटाकर एक सौ अट्ठावन दशमलव पाँच मिलियन टन कर दिया, जबकि 2022 से 23 का अनुमान 3 मिलियन टन बढ़ाकर एक सौ अट्ठावन मिलियन टन कर दिया है। सीजन की शुरुआत में शुष्क मौसम के बावजूद इस साल फसल अभी भी पिछले साल के आसपास ही देखी जा रही है। अमेरिकी सोयाबीन निर्यात मांग कमजोर पड़ने की चिंता का फिलहाल भारतीय बाजारों पर कोई खास असर नहीं पड़ा है। ब्राजील में फसल की बेहतर स्थिति खरीदारों को अमेरिका की ओर जाने से रोक सकती है। Bureau report, Market Times TV.